Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel the divine light tarot. Guys, आज का जो वीडियो उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि log Aapke baare mein kya Sochte hain, log Aapke baare mein क्या समझते हैं, क्या सोचते हैं, क्या बोलते हैं या क्या चर्चा करते हैं, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर ज़रूर करें। साथ साथ अगर आप Personal reading लेना चाहते हैं तो WhatsApp नंबर ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो log Aapke baare mein kya Sochte hain, log Aapke baare mein kya Sochte hain. तो पहला जो कार्ड निकल कर आ रहा है वो आ रहा है चैरिटी। दूसरा जो आ रहा है वो आ रहा है जस्टिस। log Aapke baare mein kya Sochte hain, तो log Aapke baare mein kya Sochte hain, यहाँ पर आ रहा है the wheel of Fortune. तो log Aapke baare mein kya Sochte hain, यहाँ पर आ रहा है fool, tower, bottom of the deck the chariot. तो log Aapke baare mein kya Sochte hain, तो log Aapke baare mein kya Sochte hain, log Aapke baare mein kya Sochte hain, ace of wands, two of wands. log Aapke baare mein kya Sochte hain, moon. log Aapke baare mein kya Sochte hain, four of cups, seven of pentacles. log Aapke baare mein kya Sochte hain, two of pentacles and one more card, king of swords. Bottom of the deck जो आ रहा है वो आ रहा है स्टार कार्ड। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि log Aapke baare mein kya Sochte hain, है ना।
लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं? तो सबसे पहला जो कार्ड आ रहा है वो आ रहा है चैरिटी का, है ना। लोग आपके बारे में सोचते हैं कि आप बहुत दयालु हो, आप बहुत जनरस हो, आप बहुत काइंड हो, आप लोगों की हेल्प करते हो, आप लोगों की मदद करते हो, आप लोगों के को चैरिटी करते हो, आप लोगों को डोनेट करते हो। आपके पास अगर पैसा है चाहे नहीं है, चाहे कम है चाहे ज़्यादा, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप कुछ ना कुछ अमाउंट अपनी इनकम का जो है वो ज़रूर जो है डोनेट करते हो या चैरिटी करते हो। नेक्स्ट जो कार्ड है वो है जस्टिस का कार्ड। तो लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, है ना। जस्टिस का कार्ड है। जस्टिस मीन्स आप ना बैलेंस पसंद करते हो, हारमोनी पसंद करते हो, साथ साथ जो भी डिसीजन लेते हो ना वो तोल मोल के साथ साथ आपका नेचर इस तरह का है कि आप सत्य के लिए लड़ते हो। आप कई बार दूसरों के लिए तलवार उठा लेते हो, दूसरों के लिए स्टैंड ले लेते हो, दूसरों के लिए आपत्ति जता देते हो। मतलब अगर किसी के साथ अन्याय हो रहा है, अगर किसी के साथ कुछ गलत हो रहा है तो आप जो है तुरंत स्टैंड लेते हो, चाहे वो आपके साथ हो रहा हो चाहे वो किसी और के साथ। तो आपको बैलेंस पसंद है, हारमोनी पसंद है। नेक्स्ट जो कार्ड है वो है द व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड, जुपिटर का कार्ड है। तो जुपिटर का कार्ड बता रहा है कि देखिए ये जो रीडिंग है ये Collective reading है और Timeless reading है। ज़रूरी नहीं है कि पूरी रीडिंग ही आपके साथ रिजोनेट करे, कुछ कुछ पार्ट इस रीडिंग का आपके साथ रिजोनेट कर सकता है। तो जुपिटर का कार्ड आपको बताता है कि आप ना आपको पढ़ने लिखने का बहुत शौक है, ज्ञान प्राप्त करने का बहुत शौक है, कुछ ना कुछ सीखते आप रहते हो। और थोड़ा सा जैसा कि जुपिटर बहुत स्ट्रांग है या जुपिटर का कार्ड है तो कह सकती हूँ बहुत साफ दिल के इंसान हो आप। इस तरह के इंसान हो कि कोई आपके साथ गलत कर रहा है तो ठीक है करने दो, आप उसके साथ गलत नहीं करोगे। आप अपना जो कार्य है वो अच्छे से करोगे, ईमानदारी से करोगे, या आपके अंदर ये कह सकते हैं बदला लेने की भावना नहीं है, आपके अंदर रिवेंज लेने की भावना नहीं है। कोई बुरा कर रहा है तो करने दो, वो उसका कर्मा है, आप अच्छा करते हो, आप हमेशा अच्छा करने का प्रयास करते हो। द फूल का कार्ड है। जो आपको डिसीजन लेना आप ले लेते हो, आप बिल्कुल नहीं सोचते कि आगे उसका अंजाम क्या होगा, क्योंकि आप प्रेजेंट में रहते हो। आप ना पास्ट को देखते हो, आप ना फ्यूचर को देखते हो, आप भगवान पर विश्वास करके आगे बढ़ते हो, है ना। साथ साथ टॉवर का कार्ड है। गुस्सा या तो आपको आता नहीं है और फिर आ जाता है तो कोई शांत नहीं कर सकता, मतलब बहुत तीव्र गुस्सा आता है, ऐसा गुस्सा कि मतलब बहुत कहीं ना कहीं हो सकता है आप अपना नुकसान कर लेते हो। इस तरह का यहाँ पर कार्ड देखकर मुझे समझ में आ रहा है। साथ साथ किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है।
कुछ लोग आपके बारे में ये भी सोचते हैं कि आप ना बहुत मटेरियलिस्टिक हो, हमेशा अपने फ्यूचर के बारे में सोचते हो, हमेशा फ्यूचरिस्टिक रहते हो और ये कह सकते हैं कि इमोशनली जो है आप किसी से अटैच नहीं होते, आप डिटैच रहते हो, है ना। अपना मटेरियल बेनिफिट हमेशा सोच के चलते हो, जो भी आप दोस्ती करते हो। देखिए नेगेटिव उसमें नहीं कह रही हूँ, ये लोगों की सोच के अनुसार जिसमें आपका बेनिफिट लगता है ना, आप उस काम को करते हो। जिसमें आपका मटेरियलिस्टिक कोई बेनिफिट हो, फाइनेंशियल बेनिफिट हो, उस तरह से आप काम करते हो, उसमें जो है रुचि दिखाते हो। साथ साथ टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। कुछ लोग आपके बारे में सोचते हैं कि आपके अंदर कह सकते हैं बैलेंस बहुत अच्छा बिठाते हो, चाहे आपके पास कम पैसा हो तो भी आप बहुत अच्छे से उसको मैनेज कर लोगे, ज़्यादा होगा तो भी, मतलब आप ना बहुत अच्छे से मैनेजमेंट कर सकते हो। अगर कम पैसा है तो उसमें आपको कैसे रहना है, उसमें आपको कैसा खर्चा करना है, उसमें आपको कैसे तालमेल बिठाना है, ये बहुत अच्छे से आता है। साथ साथ आप ऐसे भी हो सकते हो कि आपको अपनी प्रोफेशनल लाइफ और पर्सनल लाइफ में बैलेंस आप रख के चलते हो। और यहाँ पर सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। अ, कुछ लोग ये भी सोचते हैं आपके बारे में कि आप ना, आपके अंदर सब्र बहुत है, आपके अंदर सुकून बहुत है, पेशेंस बहुत है, आप बहुत सब्र वाले हो। आप एकदम मतलब थोड़ी किसी चीज़ में अगर कुछ देर हो रही है तो आपको उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप वेट कर सकते हो। आप ये कह सकते हैं आपके अंदर पेशेंस है, है ना, सुकून बहुत है। और नेक्स्ट जो कार्ड है फोर ऑफ कप्स का कार्ड है। तो कुछ लोग आपके बारे में ये भी सोचते हैं कि भले आपके पास सब कुछ हो, लेकिन कुछ लोग आपके बारे में ये भी सोचते हैं कि आप ना सब कुछ है उसके बावजूद आप कुछ ना कुछ आप रोना रोते रहते हो किसी ना किसी बात का, आप कुछ ना कुछ परेशानी आपको रहती है। सब कुछ लोगों को दिख रहा है कि सब कुछ है आपके पास, कोई चीज़ की कमी नहीं है, सब कुछ अच्छा है, लेकिन आप ना सेटिस्फाइड नहीं होते, है ना। जो चीज़ें आपको भगवान ने दी आप उससे सेटिस्फाइड नहीं होते और हमेशा कुछ ना कुछ परेशानी आप गाते रहते हो। मतलब ये कह सकते हैं कि लोग आपके बारे में ये सोचते हैं कि आपके पास जो कुछ भगवान ने दिया ना, आप उसका शुक्रिया अदा नहीं करते। आप उसका आ, कह सकते हैं कि आप ईश्वर का शुक-, शुक्रिया नहीं करते कि जो कुछ भी दिया है तो आप उसमें ही जो है सब्र रखें। आप ना हमेशा कुछ ना किसी प्रकार की आपके अंदर शिकायत रहती है अपनी लाइफ को लेकर। साथ साथ the moon का कार्ड है।
बहुत इमोशनल हो आप, छोटी-छोटी बातों में बुरा मान जाते हो, लोग ऐसा सोचते हैं। बहुत सेंसिटिव हो, मूड आपके स्विंग्स होते हैं, एंग्जाइटी बहुत जल्दी होने लगती है, डिप्रेशन में चले जाते हो और कह सकते हैं बहुत इमोशनल हो, बहुत सोचते हो किसी चीज़ के बारे में, बहुत भावनाओं में बह जाते हो कई बार, है ना, बहुत इमोशनल हो। तो लोग आपके बारे में ये बोलते हैं। साथ साथ टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। लोगों को ये लगता है कि आप बहुत ग्राउंडेड हो, आप बहुत डाउन टू अर्थ हो, साथ साथ मैच्योर्ड भी हो, ऐसा नहीं है। और हमेशा जो चीज़ भी करना बहुत तोल मोल के करना, जो भी डिसीजन लेना, जो भी निर्णय लेना, बहुत सोच समझ कर लेना। और एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, आ, मतलब आपके अंदर ना लोगों को ऐसा लगता है आप बहुत इनोवेटिव हो, न्यू न्यू आइडियाज़ आपको आते हैं। मतलब किसी भी चीज़ के बारे में पूछोगे तो आप उनको कुछ न्यू न्यू आइडियाज़ बताओगे, इस तरह के आप लोग हो। और लोग ना आपकी तरफ बहुत जल्दी अट्रैक्ट होते हैं, इस तरह का जो है लोग आपके बारे में सोचते हैं। कुछ कार्ड्स और हम लेंगे। तो लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, कुछ कार्ड्स और हम लेंगे। लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं? Fear, abundance, movement, flow, protection, anxiety. देखिए मैंने अभी आपको बोला था ना, एंग्जाइटी फील करते हो आप कहीं ना कहीं। हैप्पीनेस, स्ट्रेंथ, एक कार्ड और लेंगे, peace. Bottom of the deck, creativity. देखिए लोग आपके बारे में सोचते हैं कि आप बहुत क्रिएटिव हो, क्योंकि लास्ट कार्ड में भी मैंने आपको बताया बहुत पैशनेट हो, बहुत क्रिएटिव क्रिएटिव हो, क्रिएटिव आइडियाज़ देते हो, नई नई चीज़ें, नए नए आइडियाज़ आपको आते हैं। साथ साथ लोग आपके बारे में सोचते हैं कि एंग्जाइटी आपको बहुत है। साथ साथ कुछ लोगों के लिए ऐसा भी दिखाई दे रहा है हैप्पीनेस का कार्ड है। तो लोग आपके बारे में सोचते हैं कि आप हर हाल में खुश रहते हो, चाहे समय कैसा भी रहे, आप हमेशा खुशी जाहिर करते हो, आप हमेशा खुश रहते हो, हंसते रहते हो। साथ साथ स्ट्रेंथ का कार्ड है। लोग आपको बहुत पावरफुल पर्सनालिटी समझते हैं। लोग सोचते हैं कि आप बहुत पावरफुल इंसान हो, बहुत पावरफुल पर्सनालिटी हो। साथ साथ लोग आपके बारे में ये भी सोचते हैं कि आप बहुत पीसफुल हो, पीस लवर हो, शांति और सुकून हमेशा पसंद करते हो। नेक्स्ट जो कार्ड है वो है प्रोटेक्शन का। हमेशा प्रोटेक्शन करके चलते हो, मतलब रिस्क नहीं लेना, बहुत प्रोटेक्टिव हो, बहुत सोच समझ के कोई भी काम करना, इस तरह का आपका नेचर है। साथ साथ फ्लो का कार्ड है, तो हमेशा फ्लो में चलते हो, ये नहीं कि भाई जैसा समय चल रहा है आप उसके हिसाब से चलते हो। उस साथ साथ मूवमेंट का कार्ड है, हमेशा कुछ ना कुछ करते रहते हो, हमेशा कुछ ना कुछ सीखते रहते हो, हमेशा कुछ ना कुछ समय अपना किसी ना किसी एक्टिविटीज़ में जो स्पेंड करते हो। साथ साथ एबंडेंस बहुत है, लोगों को लगता है आप हर तरह से बहुत खुश हो, पैसे से भी खुश हो, रिलेशनशिप वाइज भी खुश हो, खुश हो, हेल्थ वाइज भी खुश हो, फैमिली वाइज भी बहुत खुश हो। तो लोगों को ऐसा लगता है कि एबंडेंस है आपकी लाइफ में, आप बहुत खुश हो, सब कुछ है आपके पास। साथ साथ एक और कार्ड आ रहा है फियर का। लोगों को ऐसा लगता है आप बहुत जल्दी डर जाते हो, छोटी छोटी बातों पर डरते हो, किसी चीज़ को करने से पहले दस बार सोचते हो, तो फियर बहुत ज़्यादा है, है ना। तो ये थी रीडिंग। I hope ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजिए। Thank you so much for watching this video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।